अध्याए एक क्या, कब, कहां और कैसे? रशीदा का सवाल रशीदा बैठी अख़वार पढ़ रही थी अचानक उसकी निगाह एक सुर्खी पर पढ़ी सौ साल पहले वह सोचने लगी यह कोई कैसे जान सकता है कि इतने वर्षों पहले क्या हुआ था? कैसे पता लगाएं? यह जानने के लिए कि कल क्या हुआ था तुम रेडियो सुन सकते हो टेलिविजन देख सकते हो या फिर अख़वार पढ़ सकते हो साथ ही यह जानने के लिए कि पिछले साल क्या हुआ था तुम किसी ऐसे व्यक्ति से बात कर सकते हो जिसे उस समय की स्मृति हो लेकिन बहुत पहले क्या हुआ था ये कैसे जाना जा सकता है हम, अतीत के बारे में हम क्या जान सकते है अतीत के बारे में बहुत कुछ जाना जा सकता है जैसे लोग क्या खाते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, किस तरह के घरों में रहते थे, हम आखे टकों यानि शिकारियों, पशू पालकों, क्रिशकों, शासकों, व्यापारियों, पुरोहितों, शिल्पकारों, कलाकारों, संगीतकारों या फिर वैग्यानिकों के जीवन के बा कौन से खेल खेलते थे, कौन सी कहानिया सुना करते थे, कौन से नाटक देखा करते थे या फिर कौन कौन से गीत गाते थे, लोग कहां रहते थे। प्रिश्ट संख्या 2 पहले गेहूं तथा जव जैसी फसलों को उपजाना अरंभ किया। उन्हों ने भेड, बकरी और गाय बैल जैसे पशुओं को पालतू बनाना शुरू किया। ये लोग गाउं में रहते थे। इस प्रिश्ट पर एक मानचित्र दिया गया है जो उप महादवीप का प्राक्रितिक मानचित्र है। प्रिश्ट संख्या तीन मानचित्र पर सिंधू तथा इसकी सहायक नदियों का पता लगाने का प्रयास करो। मानचित्र एक दक्षिन एशिया यानि आधुनिक भारत, पाकिस्तान, बांगलादेश, नेपाल, भूटान और श्रिलंका और अफगानिस्तान, इरान, चीन तथा म्यामार आधी पडोसी देशों को दर्शाता है। दक्षिन एशिया का एक महाद्वीप से छोटा है। लेकिन विशालता तथा बाकी एशिया से समुद्रों, पहाडियों तथा पर्वतों से बंटे होने के कारण इसे प्रायह उप महाद्वीप कहा जाता है। आईए अब आज के पाठ में चलें। सहायक नदियां उन्हें कहते हैं जो एक बड़ी नदी में मिल जाती है। लगभग 4700 वर्ष पूर्व इन्ही नदियों के किनारे कुछ आरंभिक नगर फले फूले। गंगा तथा इसकी सहायक नदियों के किनारे तथा समुद्र तटवर्ती इलाकों में नगरों का विकास लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ। आपके करने के लिए गंगा तथा इसकी सहायक नदी सोन का पता लगाओ। आईए अब पाठ में चलें। गंगा के दक्षिन में इन नदियों के आसपास का क्षेत्र प्राचीन काल में मगध यानि वर्तमान बिहार में नाम से जाना जाता था। इसके शासक बहुत शक्तिशाली थे और उन्होंने एक विशाल राज्य स्थापित किया था। देश के अन्य हिस्सों में भी ऐसे राज्यों की स्थापना की गई थी। लोगों ने सदयो उप महाद्वीप के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक यात्रा की। कभी-कभी हिमाले जैसे उँचे परवतों, पहाडियों, रेगिस्तान, नदियों तथा समुद्रों के कारण यात्रा जोखिम भरी होती थी। फिर भी ये यात्रा उनके लिए असंभो नहीं थी। अतर कभी लोग काम की तलाश में तो कभी प्राकृतिक आपदाओं के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान को आया जाया करते थे। कभी-कभी सेनाएं दूसरे क्षित्रों पर विजय हासिल करने के लिए आती थी। इसके अतिरिक्त व्यापारी कभी काफिले में तो कभी जहाजों में अपने साथ मूलेवान वस्तुएं लेकर एक स्थान से दूसरे स्थान जाते रहते थे। धार्मिक गुरु लोगों को शिक्षा और सलाह देते हुए एक गाउं से दूसरे गाउं तथा एक कस्वे से दूसरे कस्वे जाया करते थे। कुछ लोग नए और रोचक स्थानों को खोजने की चाह में उत्सुकता वश यात्रा भी किया करते थे। इन सभी यात्राओं से लोगों को एक दूसरे के विचारों को जानने का आउसर मिला। आपके लिए प्रश्न आज लोग यात्राएं क्यों करते हैं। एक बार फिर से मानचित्र एक को देखो। पहाडियां, परवत और समुद्र इस महादवीप की प्राकृतिक सीमा का निर्माण करते हैं। उप महादवीप के बाहर से भी कुछ लोग यहां आए और यहीं बस गए। लोगों के इस आवागमन ने हमारी सांस्कृतिक परंप्राओं को सुद्रिध किया। कई सव वर्षों से लोग पत्थर को तराशने, संगीत रचने, यहां तक की भोजन बनाने के नए तरीकों के बारे में भी एक दूसरे के विचारों को अपनाया। अपने देश के लिए हम प्रायह इंडिया या भारत जैसे नामों का उपयोग करते हैं। इंडिया शब्द इंडस से निकला है, जिसे संस्कृत में सिंधू कहा जाता है। अपने एटलस में इरान और युनान का पता लगाओ। लगभग 2500 वर्ष पूर्व उत्तर पश्चिम की ओर से आने वाले इरानियों और युनानियों ने सिंधू को हिंदोस अत्वा इंडोस और नदी के पूर्व के भाग में स्थित भूमी प्रदेश को इंडिया कहा। भरत नाम का प्रयोग उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों के एक समूह के लिए किया जाता था। इस किताब बनाने के लिए ताड के पत्तों को काट कर उनके अलग-अलग हिस्सों को एक साथ बांध दिया जाता था। भूर्ज पेड की छाल से बनी एक ऐसी ही पांडूलीपी को तुम इस पुस्तक में देख सकते हो। अब आईए पाठ में चलें। अतीत के बारे में कैसे जाने? अतीत की जानकारी हम कई तरह से प्राप्त कर सकते हैं। इन में से एक तरीका अतीत में लिखी गई पुस्तकों को ढूणना और पढ़ना है। अंग्रेजी में पांडूलीपी के लिए प्रयूप्त होने वाला मैन्यू स्क्रिप्ट शब्द लैटिन शब्द मैन्यू जिसका अर्थ हाथ है से निकला है। ये पांडूलीपियां प्रया ताड़ पत्रों अत्वा हिमालेक शेत्र में उगने वाले भूर्ज दामक पेड की छाल से विशेश तरीके से तैयार भोज पत्र पर लिखी मिलती हैं। प्रिष्ट संख्या पांच इतने वर्षों में इन में से कई पांडूलीपियों को कीडों ने खालिया तथा कुछ नश्ट कर दी गई। फिर भी ऐसी कई पांडूलीपियां आज भी उपलब्ध हैं। प्रायह ये पांडूलीपियां मंदिरों और विहारों में प्राप्त होती हैं। इन पुस्तकों में धार्मिक मानेताओं व अब्यवहारों, राजाओं के जीवन, आउशधियों तथा विज्ञान आधी सभी प्रकार के विशयों की चर्चा मिलती है। इनके अतिरिक्त हमारे यहां महाकाब्वे, कविताएं तथा नाटक भी हैं। इन में से कई संस्कृत में लिखे हुए मिलते हैं, जबकि अन्य, प्राकृत और तमिल में हैं। प्राकृत भार्षा का प्रयोग आम लोग करते थे। हम अभी लेखों का भी अध्यन कर सकते हैं। ऐसे लेख, पत्थर, अथवा, धातु जैसी अप्यक्षाकृत कठोर सतहों पर उतकीर्ण किये हुए मिलते हैं। कभी-कभी शासक अथवा अन्य लोग अपने आदेशों को इस तरह उतकीर्ण करवाते थे ताकि लोग उन्हें देख सकें, पढ़ सकें तथा उनका पालन कर सकें। कुछ अन्य प्रकार के अभी लेख भी मिलते हैं, जिनमें राजाओं तथा रानियों सहित अन्य स्त्री पुरुशों ने भी अपने कारियों के विवरण उतकीर्ण करवाये हैं। उदाहरन के लिए प्राया शासक लड़ाईयों में अरजित विजयों का लेखा जोगा रखा करते थे। आपके लिए कार्य क्या तुम बता सकती हो कि कठोर सतह पर लेख लिखवाने के क्या लाव थे और ऐसा करने में क्या-क्या कठीनाईयां आती थी। यहां एक अभिलेक का चित्र दिया गया है। आईए अब इस अभिलेक के बारे जानकारी प्राप्त करें। अत्वा संकेतों से बनी होती हैं। जब हम कुछ बोलते अत्वा पढ़ते हैं, तब हम एक भाषा का प्रयोग करते हैं। यह अभिलेक इस खेत्र में प्रयोग तो होने वाली युनानी तथा अरहमिक नामक दो भिन लिपियों तथा भाषाओं में है। आईए अब पाठ मे चलें। इसके अतिरिक्त अन्य कई वस्तुएं अतीत में बनी और प्रयोग में लाई जाती थी। ऐसी वस्तुओं का अध्यान करने वाला व्यक्ति पुरा तत्वविद कहलाता है। पुरा तत्वविद पत्थर और इंट से बनी इमारतों के अवर्शेशों, चित्रों कुछ वस्तुएं पत्थर, पकी हुई मिट्टी तथा कुछ धातु की बनी हो सकती हैं। ऐसे तत्व कठोर तथा जल्दी नष्ट ना होने वाले होते हैं। प्रिष्ट संख्या 6। यहां एक प्राचीन नगर से प्राप्त पात्र का चित्र दिया गया है। इस तरह के पात 1500 वर्ष पूर्व होता था। जरा सोचिए हमारे द्वारा आज प्रयोग में आने वाले सिक्कों से यह सिक्का कैसे भिन्न है। अब आए पाठ में चलें। पुरा तत्वविद जानवरों, चिडियों तथा मचलियों की हड्डियां भी ढूडते हैं। इससे उन्हें यह ज जल जाते हैं तो वे जले हुए रूप में बचे रहते हैं। आपके सोचने के लिए क्या पुरा तत्व विदों को बहुदा कपड़ों के आउशेश मिलते होंगे। अब पाठ में चलें। पांडू लिपियों, अभी लेखों तथा पुरा तत्व से प्राप्त जानकारिय के लिए इतिहासकार प्रायह स्रोत शब्द का प्रयोग करते हैं। इतिहासकार उन्हें कहते हैं जो अतीत का अध्ययन करते हैं। स्रोत के प्राप्त होते ही अतीत के बारे में पढ़ना बहुत रोचक हो जाता है क्योंकि इन स्रोतों की सहायता से हम धीरे धीरे अतीत का अतह इतिहासकार तथा पुरातत्वविद उन जासूसों की तरह हैं, जो इन सभी स्रोतों का प्रयोग सुराग के रूप में कर अतीत को जानने का प्रयास करते हैं। अत्थे की और ध्यान दिलाने के लिए किया गया है कि अलग-अलग समुह के लोगों के लिए इस अतीत के अलग-अलग माइने थे। उदाहरण के लिए पशुपालकों अथ्वाक्रिशकों का जीवन राजाओं तथा रानियों के जीवन से तथा ब्यापारियों का जीवन शि जाहरण के लिए आज अंडमान द्वीप के अधिकांश लोग अपना भोजन मचलियां पकड़ कर शिकार करके तथा फल फूल के संग्रह द्वारा प्राप्त करते हैं। उनके द्वारा लड़ी जाने वाली लड़ाईयों के बारे में काफी कुछ जानते हैं। उस दिन की तारीख, माह, वर्ष, जैसे की दो हजार या इसी तरह का कोई और वर्ष बताओगी। वर्ष की यह गणना इसाई धर्म प्रवर्तक इसा मसी के जन्म की तिथी से की जाती है। अतह दो हजार वर्ष कहने का तातपर यह इसा मसी के जन्म के दो हजार वर्ष बाद से है। इसा मसी के जन्म के पूर्व की सभी तिथियां इसा पूर्व यानि इसा से पहले के रूप में जानी जाती हैं। इस पुस्तक में हम 2000 को अपना आरंभिक बिंदू मानते हुए वर्तमान से पूर्व की तिथियों का उल्लेख करेंगे। प्रिष्ट संख्या आठ इतिहास और तिथियां अंग्रेजी में BC यानी हिंदी में इसा पूर्व का तात्पर्य Before Christ या इसा पूर्व होता है। कभी-कभी तुम तिथियों से पहले AD या हिंदी में E लिखा पाती हो या Anodomini नामक दो लेटिन शब्दों से बना है तथा इसका तात्पर्य इसा मसीह के जन्म के वर्ष से है। कभी-कभी AD की जगा CE तथा BC की जगा BCE का प्रयोग होता है। BC अक्षरों का प्रयोग Common Era तथा BCE का Before Common Era के लिए होता है। हम इन शब्दों का प्रयोग इसलिए करते हैं क्योंकि विश्व के अधिकांश देशों में अब इस कैलेंडर का प्रयोग सामानने हो गया। भारत में तिथियों के इस रूप का प्रयोग लगभग 200 वर्ष पूर्ब आरंभ हुआ था। कभी-कभी अंग्रेजी के BP शब्दों का प्रयोग होता है जिसका तातपर Before Present यानि वर्तमान से पहले है। प्रिष्ट तीन पर दो तिथियां हैं। उनका पता लगाओ। इनके लिए तुम किस अक्षर समुह का प्रयोग करोगी। अन्यत्र जैसा कि हमने पढ़ा अभी लेख कठोर सतहों पर उतकीर्ण कराये जाते हैं। इन में से कई अभी लेख कई सो वर्ष पूर्व लिखे गए थे। सभी अभी लेखों में लिपियों और भाशाओं का प्रयोग हुआ है। समय के साथ-साथ अभी लेखों में प्रयुक्त भाशाओं तथा लिपियों में बहुत बदलाव आ चुका है। विद्वान यह कैसे जान पाते हैं कि क्या लिखा था? इसका पता अग्यात लिपी का अर्थ निकालने की एक प्रक्रिया के द्वारा लगाया जा सकता है। तीचे कुछ चित्र दिये गए हैं, इनका प्रयोग प्राचीन काल में लिपियों के रूप में होता था। प्रिष्ट संख्या नौ मिस्र के उत्तरी तट पर रोसिट्टा नाम का एक कस्वा है। ने बताया कि यहां राजाओं तथा रानियों के नाम एक छोटे से फ्रेम में दिखाए गए हैं, इसे कार्तूश कहा जाता है। इसके बाद विद्वानों ने यूनानी तथा मिस्री संकेतों को अगल बगल रखते हुए मिस्री अक्षरों की समनार्थक ध्वनियों की पहचान की। जैसा कि तुम उपर दिये गए चित्र में देख सकते हो, यहां L अक्षर के लिए शेर तथा A अक्षर के लिए चिडिया के चित्र बने हैं। एक बार जब उन्होंने यह जान लिया कि विभिन अक्षर किन के लिए प्रयुक्त हुए हैं, तो वे आसानी से अन्य अभी देखों को भी पढ़ सके।